खबर बैकुनपुर से है जहाँ पर जन्पत पंचायत के अंतरगत ग्राम सागर्पुर का मामला सामने आया है जहाँ पर आवेदर की भूमी पर जिला प्रसासन अधिकारी सही ठेकेदार द्वारा नियम के विप्रीत बने मकान पर जेसी भी चला दिया गया। अधिकारियों सब कुछ जाने पर सटीक जानकारी नहीं देना उचित समझा जिससे घटना अस्थल में मकान को गिरा दिया गया तो वहीं आवेदर दरदर भटकने को मजबूर है आवेदर ने सिकायत कोरिया पुलिस को दी है जिस पर जांच कारवाई की मांगी गई है मारजनता पार्टिक पुर्वपुर्वा लोगों सहसे प्रतासी दावेदर एक मामला मेरे पाकावर आया है ये मामला है अपने संतोष ताहुजी का इंजा खागरपुर में जमीन था थिरी 69 खसरा नंबर था इनको तस्सिलदार नहीं तस्सिलदार के दुआरा शिमांकन के नोटिस दिया गया शिमांकन नोटिस जारी करने के बाद जब इनके पास नोटिस आया तो ये कलेक्टर करिया रहा गए अठाई दस चोवीस को तीष सिमांकन की डिट आगे बढ़ाई जाया तुकि फेस्टिवल पढ़ रही थी तो बहुत सारी फरकाड़ी को पर बाद इनके निवास पेसागरपूर पर तषिल दार मैर तषिल दार और ठेकेदार और जो यहां की कुटवाली पूलीच है वो गई और इनके थोरों से जो मामला मुझे पता चला है कि इनकी मम्ने के साथ दुरबयबार किया गया है और क्या बोलती कि जैहर का सेवन क्र मामला है मकान वाला बिना किसी नोटिस के तोड़ा कैसे करिया यह बड़ा गंभीर विचे है या तो इसमें कोई बड़े बिल्डर या फिर बड़े जो भूमाफिया है उसका हाथ हो सकता है यह जाच का विचे है इसमें मैंने तफिल दार मेड़म अबृता सिंको पोन भी अब लेकिन यह मामला जाच का है मैं प्रचासन से यही मांग करना चाहूंगा कि इनको उचित नयाए दिया जाए तथा इनकी मां को जो जीस ने जयहर का सेवन कराया है उसकी जाच की जाए तथा इनका फिर थाने में लिखा नहीं जारा है चुकि एफ यार काफी मेरे पास में ने फायर खुंट घ्राइब अगया था तो बोले कि ये मामरा प्रसासां का मामरा जो मेरे फायर लिखेंगे ये आप एक पर S.P. आप से मिल लीज़ें तो इन्हों ने S.P. साथ तक्मिरत S.P. साथ मेरे साथ के टाइन सील है इसमें इस पीश आपका जो यह सील साय ना वो थाने में जल्वी आ जाएगा तो इसका निराकर्ण मेरे क्रावचा हो जाना चाहिए इसमें जो अधिकारी गढ़ है तो इनकी जाच कराई जाए तता इनको उचित नयाज दे रहाए जाए इनका जमीन खसरा नंबर 369 था इनको कहने का मतलब है कि प्यची विभाग के जमीन है अगर है तो इनका 369 जो खसरा नंबर इनकी जमीन गोल कहा होई जाते इसमें राइपटवारी कहा था है जाते इसमें उपर सले की नीचे तक जितने अधिकारी है सब को इसमें हाथ है तो इसी गंभीर विशा है ये सब्सक्रान करना चाहँ हूँ जिसके 389 जमीन है खसरा नंबर इसकी जमीन कहाँ से इसको सिमांकन जाच कर ढ़े जाए जब पर वास्ताम जमीन है शागरपूर में दिलाया जाए और जो इनका में तोड़ा गया है दस्किल्दार के द्वारा उसकी जाच करा जाए क्योंकि यह बड़ा ही गंभीर पूर मामला है जिसकी मैं घोर निंदा करता हूं और अपर असे घटना बेकुनपूर हमारे अज़ेस खल में नहों सके ताकि हमारे जो समाज है समाज में यह हमारे प्रशासिन खिलाप नकरात्मक सोच लोगों के बीच मिरना आए हन्ने राए मैं संतोस साहूर ग्राम सागरफूर तादिवासी हूं और जिनान के 28 तारीको मेरे साथ एक घटना खड़ गया और यह घटना बहुत बड़ी घटना है मुझे समांकन करने के लिए नोटिस दिया गया लेकिन मैं मेरी मामी जो है वो एक्सपायर हो चुकी थे उनके कारिकरम में जाना था मुझे इसलिए मैं जो है कि मैं और मेरी बहान अज ग्रेक्टर कर ले गया थे कि समांकन की हमने उनका इंतजार किया उस दिर बाद अचानक मुझे फोन आया मेरी बहन का कि मा बताई कि वहाँ पर घर को तोड़ने की करवाही कर रहा है फिर मैं मेडम से मिलने के प्रयास किया लेकिन मिल नहीं पाया क्योंकि वो मिटिंग में विजी थी तो मैं अपनी शोटी वाली बहन को लेकर के खंच ला गया और मेरी वड़ी वाली बहन जो है वो करने कलेक्टर में उपसे थी मैं जाकर देखा तो जैसे ही मैं खताई स्थल पर पहुंचा वहाँ पर तोड़ने करवाही चल रही थी मैंने जाकर वहाँ पर लायग तश्दार और तश्दार और आपका अराई पटवड़ी से मिला उनसे कुछा की बिना नोटीस के बिना आरडर के आप कैसे तोड़ रहे हैं आप जो है सिमंकन करने के लिए नोटीस दिये घञके तो आप कैसे तोड़ दिये इसो तो उन्होंने मैंने बुला आर्डर दिखाईआ तो उन्हों नहीं दिखाया मैंने उस घचना का विडियो परियास किया लेकिन पुलिस्वाले जवरं गचे मेरा मुवाईल लूपने का परियास कियो अब लेखे अपने पुलिस की गाड़ी है उसमें लिजा करके और बंद कर दिये और पकड़ के रखे रहे हम लोगों को, मतलब बंदी बनाकर रखे रहे हैं। इसके बाद पर मैंने पर्यास किया, इसके बाद पर बंद किसी परदार से पूछा, और उनने बोला कि इसको मैं तोड़वा रहे हैं। हमार पस कोई अडर नहीं, तसलिदार जहां चाहें वहां तोड़ा सकता है, जिस्तरकारी जर्मिन ऐसा बोल रहे हैं, तो मैं बोल अफिना नोटीस कि आप कैसे तोड़ देंगे, बोलती है मेरा पावर है मैं तोड़ा सकते हूं, ऐसा बोल रहे हैं, जबकि मेरे को कोई इसमें समय नहीं दिया गया ना सूना गया, मेरा अपना पक्छ रखने के लिए इसमें कोई समय दिया गया, और नोटीस ऐसे दिया गया जैसे कि आज करवाई करना है और यह दिन पहले कि मैं नोटीस दिया गया रहा है, तो उसमिन फिर मैं न्याले चला गया इष्टे लेने के लिए बोले कि जा इष्टे लिआओ तब हम यह कावा ही रुखेगा अनिता नहीं रुखेगा मैं चला गया न्याले और वहाँ पर मेरी मा बस इकले ले थी तो बाद में ज्यालिन प्रगरिया में सामाय लग गया और इस्तगन दों नहीं मिल पाया लेकिन मुझे पद़ चला कि मेरी मा जो है वह हास्पितल में एडमिट है अस्पिटल में आया और माँ से पूछा कि इसे खटना हुआ, तो मेरी माँ बताई कि वहाँ पर शगेदार जो है, वह मैं जब अपने वर्यास कर रहे थी, उससे में जो है कि शगेदार कुछ सिसी निकला और सिसे मेरे मुग में डाल दिया, उसके तरल पदार था, वो मेरे पर पी आई सलब भी आया थे, देखने के लिए मेरी मा को, और कुछ पुलिस वाले वहाँ पर एकत्रित थे, मैंने उनसे बोला कि आप रिपोर्ट दर्ज कर लिए, लेकिन उन्होंने रिपोर्ट दर्ज नहीं किया, और इसके पस्चाद फिर चल रहत कर वाई, मेरी मा बता कि मेरी मा का MLC नहीं किया रहा है, और ठाने में रिपोर्ट दर्ज नहीं किया रहा है, तो मैं जो है कि SP कर ले गया, और वहाँ पर एक खावदन दे दिया हूं, जिसका मुझे रिसीविंग प्राप्त हो गया है, सासन पर सासन से मुझे आशा है कि मुझे न्याय मिले और मे सेका की रिपोर्ट, TV1, NDRM